नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नई पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। हमारे सामने जो ये हथेली है, अगर आप इस हथेली को एक नज़र करते हैं तो देखिएगा हथेली का जो आकार है वो एक आयताकार हथेली आपको दिखाई पड़ रही है। देखिएगा, जिस व्यक्ति की भी हथेली आयताकार होती है वो व्यक्ति जो है बोलने से ज़्यादा काम उसका होता है। शारीरिक मेहनत ऐसे लोग कम करते हैं, अपनी बुद्धि का प्रयोग ज़्यादा करते हैं और बोलने से इनका काम ज़्यादा हो जाता है। जैसे शिक्षक हैं, एक छोटा सा उदाहरण अगर आप लेते हैं तो इन लोगों का काम जो है बोलने से ज़्यादा होता है। यदि अगर कोई इंजीनियर है या कोई ऐसा व्यक्ति है जिसको जो है शारीरिक मेहनत ज़्यादा करनी होती है तो ऐसे लोगों की हथेली चौकोर किस्म की पाई जाती है। अगर हथेली में हम देखते हैं तो हथेली का जो रंग है कहीं ना कहीं एक उज्ज्वलतम रंग है। ये रंग जो है कहीं ना कहीं जो है हमें इंगित करता है कि व्यक्ति सकारात्मक सोच रखता है और जीवन में कुछ करने की ऐसा व्यक्ति ठानता रहता है। एक उद्देश्य को लेके ऐसा व्यक्ति आगे बढ़ता है, उसकी पूर्ति के लिए, उस उद्देश्य को पूरा करने के लिए पूरा जोर ऐसा व्यक्ति लगा लेता है। यहाँ पे एक चीज देखने को मिलती है, यदि ये स्याही है तो ठीक है, नहीं तो भाग्य रेखा पर यहाँ पे कहीं ना कहीं जो है एक तिल देखने को मिलता है और ऐसा तिल जो है ठीक नहीं माना जाता है। भाग्य रेखा मतलब धन की रेखा, और यहाँ जो बात होगी वो धन की है। यदि इस रेखा पर काला तिल आ रहा हो तो इसका फल भी धन से संबंधित ही होता है। जिस स्थान पर भाग्य रेखा पर तिल आता है धन हानि होती है, या जो है व्यक्ति कर्जे में डूब जाता है, या व्यक्ति के पास धन ही नहीं आता है। लेकिन दूसरी बात है, यदि ये जन्म से है, इन्होंने कुछ बताया नहीं है, तो इसका कोई जो है फल इनको नहीं मिलेगा, गलत फल नहीं मिलेगा। ये ढाई साल से पहले या तीन साल से पहले अगर उगा है तो इसका जो प्रभाव है ढाई साल तक ज़्यादा रहता है, उसके बाद इसका प्रभाव नगण्य हो जाता है। यदि ढाई तीन साल से पहले का है तो ठीक है, नहीं तो चौबीस से पच्चीस वर्षों के बीच में ये आपको धनहानि निश्चित तौर पे कराएगा। एक यहाँ पे राहु पे क्रॉस बनता हुआ दिखाई दे रहा है, तकरीबन तकरीबन अट्ठाईसवें वर्ष से या अगर जीवन रेखा की ओर जाएं तो चौंतीसवें वर्ष में, लेकिन जीवन रेखा से नहीं निकल रहा है, भाग्य रेखा पे निकलता हुआ ये दिखाई दे रहा है। तो अट्ठाईसवें वर्ष में यदि थोड़ा सा कहीं ना कहीं जो है मुश्किलों का सामना या मानसिक परेशानी का सामना व्यक्ति को करना पड़ेगा और धन के संबंध में भी व्यक्ति को कहीं ना कहीं जो है सावधानी रखनी पड़ेगी। यदि आपकी ये उम्र गुजर गई है तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। वर्तमान समय में देखते हैं तो कुछ ग्रह नक्षत्र आपके कमजोर स्थिति में दिखाई पड़ रहे हैं। उन ग्रह नक्षत्रों की और भी हम बात करेंगे। सबसे पहले अगर देखें तो हथेली में विभिन्न प्रकार की छोटी-छोटी रेखाओं का आगमन हो चुका है। ये व्यक्ति की वर्तमान समय को इंगित कर रही है कि व्यक्ति का जो वर्तमान समय होगा वो थोड़ा सा संघर्षमय जीवन होगा। और पैसों के मामले में देखा जाए तो पैसे तो आ रहे हैं हथेली में, अच्छे खासे भी आ रहे होंगे, मगर थोड़ा खर्चीला स्वभाव ज़्यादा यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर हम आपकी हथेली में देखें, प्लस पॉइंट के हिसाब से देखें तो देखिएगा आपकी हथेली में तर्जनी उंगली अच्छी खासी लंबी है। नहीं सॉरी, हम आपकी जो हथेली है, हम इस हथेली में एक प्लस पॉइंट देखते हैं तो देखिएगा हथेली में जो अनामिका उंगली है वो अच्छी खासी लंबाई लिए हुई है। ये आपकी हिम्मती स्वभाव को बता रही है। आप यशस्वी होंगे, मान सम्मान प्रतिष्ठा आपके समाज में रहेगी और कहीं ना कहीं देखा जाए तो सुंदर व्यक्तित्व के आप मालिक होंगे। ये हथेली कहीं ना कहीं इंगित करती हुई दिखाई दे रही है। वहीं एक प्लस पॉइंट और दिखाई दे रहा है, आपकी जो बुध की उंगली है वो भी सूर्य की उंगली के पहले पोर के बराबर पहुंच रही है। मनी मैनेजमेंट में, कागजों के रख रखाव में अच्छा खासा जो है ऐसा व्यक्ति रहता है। कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत सुंदर रहते हैं और कहीं ना कहीं वाणी की जो शक्ति होती है वो भी बहुत मधुर रहती है। योजनाबद्ध तरीके से ऐसा व्यक्ति काम करने वाला होता है। लेकिन बुध का जो हिसाब किताब है अगर वो देखा जाए तो पुष्ट अवस्था में यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो व्यक्ति का जो व्यक्तित्व होगा वो भी बहुत अच्छा रहने वाला है, इस ओर इंगित कर रहा है। और ऐसे व्यक्ति मनोवैज्ञानिक होते हैं, सामने वाले को किस तरह से प्रभावित करना है अच्छी तरह से ये जानते हैं, लेकिन अपनी भावना को दूसरे के सामने व्यक्त करने में थोड़ा संकोचाते हैं, संकोच जो है ज़रूर करते हैं, अपनी फीलिंग को एक्सप्लोर नहीं कर पाते हैं। ये थोड़ा सा इस ये स्थान यहाँ पे दिखाता हुआ नज़र आ रहा है। थोड़ा सा आपको बुद्ध को पुष्ट करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यदि आप कोई भी अगर व्यापार करते हैं तो उसके लिए जो है आपको ये क्षेत्र को पुष्ट करना ज़रूरी है, नहीं तो आप व्यापार नहीं कर पाएंगे या कर भी पाएंगे तो मध्यम स्थिति आपकी व्यापार की रहेगी। अगर हम इन हथेलियों के बीच में देखें, थोड़ा गैप भी दिखाई दे रहा है, जो आपकी ओल्ड एज में थोड़ा पैसों की समस्या को यहाँ पे इंगित करता हुआ दिखाई दे रहा है। देखिएगा, ध्यान रखिएगा, ये पहले से ही इंगित कर रहा है, सूचना दे रहा है कि थोड़ा सा जीवन की जो दिशा है उस दिशा में आप जो है कहीं ना कहीं भटकते नजर आ रहे हैं। सही दिशा पकड़िएगा और जीवन काल में अगर आपने सही दिशा पकड़ ली तो जीवन का जो ओल्ड एज होगी उसमें पैसों की समस्या आपको नहीं रहेगी। सूर्य का पर्वत अगर आप देख को देख दिखाई देते हैं यहाँ पे, तो सूर्य का पर्वत कहीं ना कहीं जो है यहाँ पे दोषयुक्त नजर आ रहा है। वर्तमान समय में आपकी मेहनत का, आपका परिश्रम का पूरा श्रेय आपको मिलता हुआ अभी नहीं दिख पा रहा है। चाहे आप नौकरी कर रहे हो, चाहे आप व्यवसाय कर रहे हो, उसमें वर्तमान समय में विस्तार नहीं दिख रहा है। अपॉर्चुनिटी अगर आप कोई भी हो जीवन में, काम संबंधी हो या जीवन में कोई भी अपॉर्चुनिटी हो, आपकी हथेली में आ तो रहा है, आपके पास आ तो रही है, आप कैश नहीं करा पा रहे हैं, विस्तार नहीं कर पा रहे हैं, काम बनते बनते यहाँ पे रोकते हुए नजर आ रहे हैं। उसका कारण आपका दोषयुक्त सूर्य है। यहाँ पे एक प्लस पॉइंट भी दिखाई दे रहा है, आपकी ऊपरी मंगल से एक रेखा चलकर सूर्य की ओर आ रही है। ये बहुत सुंदर रेखा है। ये रेखा जिस किसी भी की हथेली में होती है, भले ही वो वर्तमान में मजदूरी कर रहा हो, पाँच छह लोगों के नीचे काम कर रहा हो, लेकिन ये रेखा जब बलवती हो जाएगी, अभी बलवती नहीं है, देखिए क्यों नहीं है, इसको भी मैं समझाता हूँ। यहाँ से जो है आप देखोगे ये रेखा जा तो रही है इस तरह से, लेकिन कई रेखाएं जो है यहाँ पे इसको काटती हुई साफ तौर से नजर आ रही है। इसके प्रभाव को बहुत ज़्यादा कम कर रहे हैं, लेकिन ये तब भी अगर प्रभावी रह गई हो तो सूर्य का जो पर्वत है उस पर्वत पे जो है दोषयुक्त नजर आ रहा है। वैसे जिसकी भी इस तरह की रेखा होती है, ये रेखा जो है इस रेखा वाला व्यक्ति अपने जन्म स्थान से दूर प्रगति करता है और बहुत सुंदर प्रगति करता है। ये रेखा विदेश से भी धन का अच्छा खासा आगमन करवाती है और व्यक्ति को अच्छा खासा धन देती है। लेकिन इस तरह से अगर रेखाएं काटती है, व्यक्ति के जीवन में आघात होने की आशंका बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। यदि आप खाने पीने के शौकीन हैं, बहुत ज़्यादा दोस्ती रखते हैं, तो आपके पास पैसा तो अच्छा खासा होगा, लेकिन कहीं ना कहीं जो है विश्वासघात हो सकता है। इस और जो है सावधान रहने की आवश्यकता है। दूसरा, जब तक आपने सूर्य को पुष्टतम अवस्था में नहीं लाए हो और बुध को भी पुष्ट अवस्था में नहीं लाए, तब तक ये मंगल की रेखा, ये कुबेर की रेखा आपको फल नहीं देगी। लेकिन आपने अपनी दिनचर्या में थोड़ा सा भी बदलाव किया, वैज्ञानिक ढंग से आपने बदलाव कर लिया, तो निश्चित मानिएगा अच्छा खासा साम्राज्य आप खड़ा कर पाएंगे और बहुत धनी जो है आप हो जाएंगे और धन के मामले में श्रेष्ठतम अवस्था में आप आ जाएंगे। ये निश्चित है आपके जीवन में। वर्तमान समय में अगर हम शनि के पर्वत को देखते हैं तो शनि का पर्वत बहुत ज़्यादा बैठा हुआ यहाँ पे नजर आ रहा है और बहुत ज़्यादा दोषयुक्त यहाँ पे नजर आ रहा है। बहुत सारी रेखाएं इसको काट रही है। देखिएगा, शनि नौकरी का मालिक होता है और भाग्य की रेखा भी यहीं पे आकर रुकती है, तो कहीं ना कहीं जो है व्यक्ति के भाग्य को भी ये असर डालता है। नौकरी पाने में, नौकरी करने में, नौकरी बदलने में अड़चनों का सामना व्यक्ति को करना पड़ेगा। ये आपका शनि यहीं पे इंगित करता हुआ नजर आ रहा है। पैसों के मामले में वर्तमान समय में संघर्षों का सामना करना पड़ेगा। यदि पैसा आते भी हैं तो अभी आपकी हथेली में बच पाना उनका मुश्किल है। जिस तरह से सेविंग करना चाहिए उस तरह से सेविंग पैसों की नहीं होती हुई यहाँ पे दिख रही है। और एक चीज़ और बता रही है, आपकी तर्जनी आपकी मध्यमा के बीच अच्छा खासा छिद्र यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आपने बहुत अच्छा करोड़ों में भी पैसा कमा लिया, लेकिन ये छिद्र पैंतीसवें वर्ष तक धन के मामले में संघर्ष रहेगा। यदि आप उससे पार हो गए हैं तो अच्छा खासा धन आप जो है सेविंग करेंगे, लेकिन अभी जो है खर्चीला स्वभाव यहाँ पे बहुत ज़्यादा रूप में दिखाई दे रहा है। अगर आप नौकरी कर रहे हैं तो नौकरी में अभी आपको अड़चनों का सामना करना पड़ेगा। वहीं आपकी जो उंगलियां हैं, कहीं ना कहीं सारी उंगलियों का झुकाव बीच की उंगली की तरफ है।
ऐसे में बहुत व्यक्ति के अंदर सब कुछ अगर होगा भी तो जीवन काल में खुशियों में कमी देखने को मिलती है। और ये मिडिल फिंगर इस, इस तरह से जो है मुड़ी हुई होती है तो बहुत ज़्यादा मेहनत के बाद ही सफलता की व्यक्ति को प्राप्ति होती है। ये चीज़ें यहाँ पे इंगित करती हुई आपकी हथेली बता रही है। वहीं अगर हम तर्जनी उंगली को देखते हैं, बृहस्पति उंगली को देखते हैं, तो उसका झुकाव जो है शनि की उंगली की ओर है, तो ऐसे व्यक्ति के अंदर धार्मिक भावनाएं भी अच्छी खासी होती हैं। अगर हम आपका अंगूठों का देखते हैं तो अंगूठा आपका पीछे की ओर मुड़ा हुआ है। हाँ, व्यक्ति जो है परिस्थिति के अनुसार ढलने वाला होता है, जैसी परिस्थिति होती है उसी के अनुसार व्यक्ति ढल जाता है। अगर हम बात करते हैं, देखिएगा अंगूठे के नीचे के इस भाग को हम शुक्र का पर्वत कहते हैं, शुक्र ग्रह इसको कहते हैं। कला है, कौशल है, अगर देखा जाए तो सौंदर्य है, सुंदरता है, सब इसी चीज इसी से देखा जाता है। ये पुष्टतम अवस्था में दिखाई पड़ रहा है, श्रेष्ठ अवस्था में दिखाई पड़ रहा है, सुंदर अवस्था में दिखाई पड़ रहा है। आप भी तेजस्वी होंगे, आपका चेहरा भी बहुत सुंदर होगा, सुंदरता और आकर्षण आपके अंदर विद्यमान होगा और हर परिस्थिति को हंसते हंसते झेलने की शक्ति आपके अंदर विद्यमान होगी। नई चीज़ों के प्रति रुझान रहेगा, परिवार का भी आने वाले समय में भरपूर सहयोग मिलेगा, भरपूर साथ मिलेगा और जीवन की रेखा भी आपकी पूर्णतः पीछे की ओर घुमावदार है, तो आप भी परिवार के प्रति समर्पण की भावना रखेंगे। लेकिन अपने जीवन में जो करोगे अपने बल पर करोगे, ये चीज़ आपका शुक्र का पर्वत यहाँ पे बता रहा है। भौतिक सुख सुविधाएं भी आने वाले समय में अच्छी रहेगी। जीवन रेखा निरंतर उन्नति की ओर इशारा करती हुई यहाँ पे नजर आ रही है और कहीं ना कहीं देखा जाए तो जीवन रेखा में एक इस तरह से जो है बन रहा है। देखिएगा ये जीवन काल में विदेश यात्रा को इंगित करती है। व्यक्ति अपने जीवन काल में विदेश यात्रा को भी करता है। और यहाँ पे देखें मंगल क्षेत्र पे एक रेखा इस तरह से दिखाई दे रही है जो आपकी प्रतिभा, आपकी तीव्र बुद्धि को कहीं ना कहीं इंगित करती हुई दिखाई दे रही है। ऐसे व्यक्तियों को दूसरों का सहयोग और बहुत अच्छे मिलता है, भगवान की कृपा भी इनके ऊपर अच्छी खासी रहती है। और ये लव मैरिज का बहुत सुंदर जो है साहिन यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ऐसे व्यक्ति लव मैरिज ज़्यादा करते हैं, ये लव मैरिज के चांस को बढ़ाता है और अपनी मनपसंद साथी से जो है ऐसा व्यक्ति शादी करता है। ये एक लक्षण यहाँ पे दिखाई दे रहा है। दूसरा अगर देखा जाए तो हृदय की रेखा जो है आपकी शनि और जो है बृहस्पति जी के बीच में दिखाई दे रही है। ऐसा व्यक्ति दिल से ज़्यादा सोचता है और जो व्यक्ति दिल से ज़्यादा सोचता है, रिश्तों के प्रति इमोशनल रहता है, केयर करने वाला रहता है, ऐसे व्यक्तियों का लव मैरिज ही होता है। इस और जो है ये इशारा करता है और अपनी मनपसंद साथी से ही इन लोगों का शादी होता है। इस तरह से दो तीन निशान आपकी हथेली में अच्छे खासे दिखाई दे रहे हैं, जो लव मैरिज की ओर जो है इशारा करते हुए दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे जीवन रेखा से निकलती हुई एक रेखा कहीं ना कहीं जो है चंद्रमा की ओर बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन चंद्रमा अभी पुष्टतम अवस्था में नहीं दिखाई पड़ रहा है। जो भी रेखा अगर कोई इस तरह से निकल करके चंद्रमा की ओर जाती है तो व्यक्ति फूडिंग में, शिपिंग में, एक्सपोर्ट में, इंपोर्ट में, टूर एंड ट्रेवल्स में, ट्रांसपोर्ट में अगर करियर बनाए तो सफलता की ऐसे व्यक्तियों को प्राप्ति होती है। अगर हम बृहस्पति का क्षेत्र को देखते हैं, बृहस्पति का क्षेत्र बहुत ज़्यादा जो है पुष्टतम अवस्था में नहीं दिख रहा है, लेकिन ठीक ठाक है, सुंदर है, अच्छा खासा है वर्तमान समय में अगर देखा जाए तो। साधारणता आपको देता हुआ यहाँ पे ये दिखाई पड़ रहे हैं, सामान्य व्यक्तित्व दिखाई पड़ रहा है देता हुआ गुरु आपको। हाँ, हंसमुख स्वभाव रहने वाला है और देखा जाए तो दयालु होंगे, परोपकारी व्यक्ति होंगे। आर्थिक पक्ष भी आपका ठीक ठाक रहने वाला है। यश प्राप्ति के लिए आपके मन में सदा झुकाव रहने वाला है। स्वतंत्रता और नेतृत्व की चाह आप रखने वाले होंगे। और ये पर्वत अगर पुष्टतम अवस्था में आता है, अभी तो नहीं, लेकिन जब पुष्टतम अवस्था में ये आता है और साथ में भाग्य की रेखा भी दोष रहित हो जाती है, तो शिक्षा के क्षेत्र में, इंजीनियरिंग के क्षेत्र में, चिकित्सा के क्षेत्र में, मैनेजमेंट के क्षेत्र में या बड़े सरकारी अफसर जो लोग बनते हैं उस क्षेत्र में अगर मेहनत करें और आपका चंद्रमा और आपका सूर्य भी पुष्टतम अवस्था में आते हैं तो सफलता की प्राप्ति आपको होती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। फिलहाल अगर इस हथेली को देखें, देखिए हथेली में दो तीन चीज़ें मुख्य रूप से हैं। वर्तमान समय में संघर्ष की स्थिति निश्चित तौर पे है, खर्चीला स्वभाव ज़्यादा है, आर्थिक रूप से पैंतीसवें वर्ष तक संघर्ष का सामना करना पड़ेगा, लेकिन कुछ चीज़ें पुष्ट अवस्था में आने पर आपका शनि अगर दोष रहित हो जाता है तो नौकरी में हो या व्यवसाय में हो, अच्छा खासा जो है साम्राज्य स्थापित कर लेंगे। आपको अपने जीवन काल में अपने घर का और वाहन का अच्छा खासा साथ मिलेगा। लव मैरिज के बहुत सुंदर चांस यहाँ पे दिखाई दे रही है। एक भाग्य रेखा चंद्र क्षेत्र से इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है। ये रेखा जो है इकतालीसवें साल से आपके जीवन में जो है परिवर्तन लाना शुरू करेगी और निश्चित तौर पे आप सरकारी नौकरी की तरफ तो मैं नहीं कहता हूँ क्योंकि ज़्यादा साइन नहीं बता रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जो है बिजनेस की ओर आएंगे और ये बयालीसवें साल से डेली अर्निंग आपसे करवाएगी और पैंतालीसवें साल के बाद एक करोड़पति के हिसाब से जो है आपको लोग जानेंगे, देखेंगे। लेकिन आपने अगर सूर्य को पुष्ट नहीं किया तो कार्यों का विस्तार नहीं होगा। अगर आपने बुध को पुष्ट नहीं किया तो अपनी बात को सही से आप रख नहीं पाएंगे, अपनी भावनाओं को सही से नहीं रख पाएंगे और उस संकोचपन के कारण आप विकास नहीं कर पाएंगे। उसके लिए आपको बुध को पुष्ट करना है अपनी कम्युनिकेशन स्किल्सों को बढ़ाने के लिए, अपने व्यक्तित्व को निखारने के लिए और अपने कार्यों को बढ़ाने के लिए और अपनी प्रतिभा को बढ़ाने के लिए, अपने धन को बढ़ाने के लिए और हर कार्य में आपका विस्तार हो, उसके लिए आपको सूर्य को पुष्ट करना बहुत ज़रूरी है। यदि आप नौकरी करने में, नौकरी पाने में या नौकरी बदलने में कोई समस्या आपको आ रही है, आपको पदोन्नति में कोई समस्या आ रही है, तो आपको जो है कहीं ना कहीं शनि को जो है मजबूत करना बहुत ज़रूरी है। आपकी जो भाग्य रेखा है, इस तरह की भाग्य रेखा जीवन में निरंतर उन्नति देती है, व्यापार के क्षेत्र में बहुत अच्छा प्रगति देती है और वाहन का और मकान का सुख ऐसे व्यक्तियों को निश्चित तौर पे मिलता है और विदेश यात्रा के भी ऐसे व्यक्तियों के योग मिलते हैं। जल क्षेत्र से जरा दूर रहे क्योंकि चंद्रमा पे कट का निशान यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लोगों का अच्छा खासा सहयोग आपको मिलता रहेगा, प्रतिभा की कोई कमी नहीं रहेगी।
और देखा जाए तो तीव्र मस्तिष्क के आप स्वामी होंगे और कहीं ना कहीं जो है भौतिक सुख सुविधाएं आने वाले समय में बहुत अच्छा रहेगा। लेकिन भाग्योदय अगर कहें, सही रूप से जीवन अगर एक आर्थिक रूप से मजबूती की ओर, सुंदर व्यक्तित्व की ओर जाता हुआ जीवन आपको इकतालीसवें वर्ष से प्रारंभ होगा और जो आपको अच्छा खासा धनाढ्य जिसे कहते हैं वो पैंतालीसवें वर्ष से धन इस रूप में आता हुआ दिखाई देगा। देखा जाए तो मनपसंद की आपकी शादी होगी और आने वाला जो शादी के बाद का जो समय होगा वो बहुत उत्तम आपका जाने वाला है। कुछ वर्षों तक, जैसे पैंतीसवें वर्ष तक धन के मामले में हल्के रूप में संघर्ष का सामना करना पड़ेगा और जीवन में अभी पूरा विस्तार यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है। हाँ, इकतालीसवें वर्ष से परिवर्तन आपके जीवन में आता हुआ यहाँ पे पूर्ण रूप से दिखाई पड़ रहा है। अगर देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली में मुख्य मुख्य जो चीज़ें थी उनका बारीकी से अध्ययन कर लिया है, जो आपके जीवन में बहुत ज़्यादा प्रभाव डालती हुई दिखाई दे रहे हैं। इसके बाद भी अगर कुछ रह जाता है तो आप मुझे व्हाट्सअप करें और साथ में जो उपाय दे रहा हूँ उसको पूर्ण रूप से श्रद्धा भाव से और अनुशासनात्मक ढंग से करने की कोशिश करें, तभी जाके जो है जीवन काल में सफलता की प्राप्ति होगी। इस वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।